जय भीम, नमो बुद्धाय। आज होगी बौद्ध मत की खुदाई।
नमस्ते मित्रों, हम बात करेंगे बौद्ध मत के गजब गपोड़ों के बारे में। कितने खतरनाक गपोड़े हैं इन पोपों के, आपके सामने प्रस्तुत है। अगर यही हिंदुओं के लिखा होता तो इनके पेट में दर्द होने लग जाता, इनके दिमाग के कीड़े दौड़ने लग जाते और कहते तुमने चमत्कार के नाम पर हमारे शूद्र लोगों को ठगा है, तुमने तुमने हमारे शूद्र लोगों के साथ अत्याचार किया है। पर इनके चमत्कार कैसे हैं, कम से कम देख तो लेते। एक राजा, इतने बड़े राजा को भी चमत्कार से प्रभावित कर दिया इन्होंने। आपके सामने प्रस्तुत है विनय पिटक, पृष्ठ नंबर 224। एक भाई कह रहे हैं कि मेरे को प्रमाण नहीं मिल रहे हैं। आप ई पुस्तकालय नाम से वेबसाइट है, उसमें जाइए, वहाँ पे सर्च कीजिए विनय पिटक पीडीएफ, फिर आपको ये पुस्तक मिल जाएगी और जितने प्रमाण दिए हैं वो सारे के सारे मिल जाएंगे। पिलिंदिवच्छ का चमत्कार। उस समय आयुष्मान पिलिंदिवच्छ उस ग्राम के भिक्षाटक थे। तब आयुष्मान पिलिंदिवच्छ पूर्वाग्रहण के समय पहनकर पात्र चीवर ले पिलिंदी ग्राम में भिक्षा के लिए प्रविष्ट हुए। उस समय उस गांव में उत्सव था। लड़के अलंकृत हो माला पहने थे। तब आयुष्मान पिलिंदी वच्छ पिलिंदी गांव में ठहरे भिक्षाचार करते जहां आरामिका आरामिक का घर था वहां पहुंचे। जाकर बिछे आसन पर बैठे। उस समय उस आरामिक की लड़की दूसरे लड़कों को अलंकृत मालाकृत देख रोती थी। माला मुझे दो, अलंकार मुझे दो। तब आयुष्मान पिलिंदी वच्छ ने आरामिका की स्त्री से कहा, क्यों यह बच्ची रो रही है? भंते, यह लड़की दूसरे लड़कों को अलंकृत माला अलंकृत मालाकृत देखकर रो रही है। माला मुझे दो, अलंकार मुझे दो, हम गरीबों के पास कहाँ माला है, कहाँ अलंकार है। तब आयुष्मान पिलिंदी वच्छ एक तिनके के टुकड़ों को उठ, एक तिनके के टुकड़े को उठाकर आरामिक की स्त्री से बोले, अच्छा तो इस तिनके के टुकड़े को लड़की के सिर पर रख दे।
तब उस आरामिक की स्त्री ने उस तिनके के टुकड़े को लड़की के सिर पर रख दिया और वह स्वर्णमाला वाली अभिरूपा दर्शनीय प्रासादिका हो गई। वैसे स्वर्णमाला तो राजा के अंतपुरम में भी नहीं थी। लोगों ने मगधराज सैन्य बिंबिसार से कहा, इतना जबरदस्त चमत्कार है कि एक तिनके के टुकड़े से सोने की माला जो राजा के राज्य में नहीं है, ऐसी माला बना दी। भिक्षुओं की चमत्कार बहुत जबरदस्त है। अगर यही चमत्कार हिंदुओं के होते हैं ना तो कहते हैं कि तुमने तो मूर्ख बना रहे हो, पाखंड बना। नहीं, ये आप बुरा मत मानिए, क्योंकि ये बौद्ध मत के अंदर वास्तव में हंड्रेड परसेंट वैज्ञानिक धर्म है। इतना बड़ा वैज्ञानिक धर्म है, यहाँ पर हो सकता है, वैज्ञानिक लोग कर सकते हैं। ये हाँ हंसने की कोई बात नहीं है, ये हिंदू नहीं कर सकते हैं, पर ये वैज्ञानिक लोग कर सकते हैं। आगे देव देव अमुक आरामिक के घर ऐसी स्वर्णमाला अभिरूपा दर्शनीय प्रसादिका है जैसी स्वर्णमाला के देव के अंतपुरम में भी नहीं है। कहाँ से उस गरीब घर के, दरिद्र के घर में हो सकती है? निसंशय चोरी करके लाई, चोरी चोरी से लाई गई है। तब मगधराज सैन्य बिंबिसार ने उस आरामिक के कुटुंब को बांध दिया। दूसरी बार भी आयुष्मान पिलिंदिवच पूर्वाग्रहण पूर्वाहरण में पहन पात्र चीवर ले भिक्षा के लिए पिलिंदी ग्राम में प्रविष्ट हुए। पिलिंदी ग्राम में बिना ठहरे भिक्षाचार करते जहाँ आरामिक का घर था वहाँ गए, जहाँ पड़ोसियों से पूछा। आरामिक के इस आरामिक का कुटुंब कहाँ चला गया? भंदे उस स्वर्णमाला के कारण राजा ने बंधवा दिया। तब आयुष्मान पिलिंदी वच जहाँ मगध राज सैन्य बिंबिसार का घर था वहां गए, जाकर बिछे आसन पर बैठे। तब मगधराज सैन्य बिंबिसार जहाँ आयुष्मान पिलिंदी वच थे वहां गया। पेज नंबर 225 विनय पिटक पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ लेना। आगे जाकर अभिवादन एक और बैठ गया। एक और बैठे मगधराज सैन्य बिंबिसार को आयुष्मान पिलिंदी वच ने कहा, महाराज क्यों उस आरामिक के कुटुंब को बंधवाया है? भंते, उस आरामिक के घर में ऐसी स्वर्णमाला थी जैसी हमारे अंतपुरम में भी नहीं है, निसंशय चोरी से लाई गई है। तब आयुष्मान पिलिंदिवच ने मगधराज सैन्य बिंबिसार का प्रसाद सोने का हो जाए ये संकल्प किया, वह सारा स्वर्ण का हो गया। कितना जबरदस्त विज्ञान भरा पड़ा है बौद्धों के ग्रंथों में, आप अवश्य पढ़िए। महाराज यह बहुत सा स्वर्ण कहाँ से आया? जान गया भंते, आर्य की ऋषि के आर्य की ऋषि के बल से वह आरामिक कुटुंब वैसा हो गया था और उस आरामी का कुटुंब को छुड़वा दिया। एक तिनके से सोने की माला बनवाना और एक राज्य के सारे के सारे प्रसाद को सोने का बनाना कोई छोटी बात नहीं है। वैज्ञानिक हंड्रेड परसेंट वैज्ञानिक धर्म है। आप बौद्ध मत की पुस्तकों को पढ़िए और इनके गपोड़े हैं उनको हम सभी के सामने प्रस्तुत करेंगे। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। आपका अपना यूट्यूब चैनल है। धन्यवाद जी।